Hello students, welcome back. आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है Cable Media. प्रीवियस क्लास में हमने Transmission media Characteristics ये टॉपिक स्टडी किया था। वैसे भी Transmission media यानी गाइस केबल ही होता है। केबल का यूज हम डेटा ट्रांसमिट करने के लिए यूज करते हैं, तो उसके साथ कौन से फैक्टर जुड़े हैं, उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक होती हैं, वो सब चीज़ें हमने स्टडी कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। आज हम देखेंगे कि कंप्यूटर Networking में एक्चुअल कौन से केबल यूज होते हैं, उनके बारे में हमें स्टडी करनी है। जैसे कि there are three types of network cabling media. First है गाइस Coaxial Cable, दूसरा है Twisted pair cable, तो तीसरा है गाइस Fiber Optic Cable. तो कभी ना कभी आपने इन केबल्स के बारे में नाम सुना होगा गाइस। तो वही हमारे डे टू डे लाइफ में जो केबल यूज होते हैं उनके बारे में हमें स्टडी करनी है। सबसे पहला केबल है हमारा Coaxial Cable. तो एक्चुअल टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले क्यों ना इसकी इमेज देखी जाए, ताकि आप जस्ट थोड़ा सा फैमिलियर हो सकें कि Coaxial Cable कैसे होती हैं। सो गाइज ये रही उसकी इमेज। थोड़ा सा आपको क्लिक हो गया होगा कि ये केबल वगैरह कहाँ पे यूज होती है। ऐसी ब्लैक कलर की केबल आपके घर पे भी गाइज ऐसी केबल वगैरह होंगी। हम टीवी वगैरह यूज करते हैं, टीवी के साथ सेट टॉप बॉक्स है, तो सेट टॉप बॉक्स में जो वायर आई है ना गाइज, जहाँ से सिग्नल्स वगैरह आ रहे हैं, तो वही हमारी Coaxial Cable है, यानी अल्टीमेटली Coaxial Cable यानी हमारी टीवी केबल होती है। तो उसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट यूज होते हैं वो हम अभी थोड़ा सा स्टडी करते हैं। तो जो एक्चुअल सिग्नल होते हैं जो कैरी करने का काम करता है वो सेंटर कंडक्टर होता है, कॉपर की वायर होती गई, वहीं से सिग्नल ट्रांसमिट हो रहे हैं। अब यहाँ पे एक ही कंडक्टर नहीं है, और एक कंडक्टर है जिसे बोला है आउटर कंडक्टर या ब्रेडेड शील्ड कहा गया है। ऐसी वायर से ये बनी हुई शील्ड है। इसके साथ और एक फॉइल शील्ड भी जुड़ी है, वो भी मेटालिक शील्ड होती है। तो इनका काम क्या होता है, देखो एक्चुअल सिग्नल तो सेंटर कंडक्टर कैरी कर रहा है, और हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस भी होता है, यानी कि नॉइज जो होती है जो नेबरिंग केबल से या अदर इक्विपमेंट से आ रही है वो भी तो वायर कैच कर सकता है ना। तो उसे मिनिमाइज करने के लिए या उसे अवॉइड करने के लिए गाइज ये आउटर कंडक्टर का यूज होता है। ये ग्राउंड के साथ जुड़ा होता है, तो जो भी नॉइज आता है यही कैप्चर कर लेता है और सेंटर कंडक्टर तक पहुंचने नहीं देता है। That's it, यही काम होता है हमारे ब्रेडेड शील्ड का। अब सेंटर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर ये, ये दोनों मिक्स भी नहीं होने चाहिए ना, इसलिए गाइज इन दोनों के बीच में एक इंसुलेटर लगाया जाता है ताकि ये दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट ना हो। I hope so कि आपको इतना अरेंजमेंट समझ गई होंगी। अब रही बात गाइज, सबसे लास्ट में है आउटर जैकेट, यानी आउटर बाउंड्री है। ये प्लास्टिक का मटेरियल यूज करके गाइज एक प्रोटेक्टिव कवर बनाया जाता है जो डैमेज होने से हमारे वायर को बचाता है। जैसे रेन हो गया गाइस, सनलाइट हो गया, इससे वायर खराब हो सकती है ना, तो उसको बचाने का काम करता है हमारा ये आउटर जैकेट। सो, ऐसे थे हमारे Coaxial Cable के component guys. I hope so आपको ये समझ गया होगा। एग्जाम में इसके ऊपर थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है और आपको इसका आंसर पॉइंट बाय पॉइंट में लिखना है। सो, बढ़ते इसके डिटेल की तरफ गाइस। इसकी डायग्राम जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा है वैसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं। ऐसा आप केबल बनाओ और उसके अंदर जितने कंपोनेंट है वो आप अच्छे से लेबल करो। तो पहला पॉइंट है इसके अंदर, in this cable there are two conductors sharing the common axis. आप देख सकते हैं सेंटर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर, ऐसे दो कंडक्टर का यहाँ पे यूज होता है। किसका क्या काम है हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। The TV cable is a coaxial cable, यानी इस केबल का जनरली यूज कहाँ पे होता है गाइस, टीवी केबल के साथ होता है। और साथ ही साथ में गाइस ये केबल लैन के अंदर भी यूज होती है, जो हमारे लोकल एरिया नेटवर्क होते हैं, कंप्यूटर जोड़ने के लिए भी इनका काम वगैरह हो सकता है, या दूसरे केबल का भी यूज होता है, बट इनका भी यूज हम कर सकते हैं। The component of the coaxial cable are as follow, जैसे हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है गाइस, वही अभी हमें यहाँ पे पॉइंट में लिखना है। सेंटर कंडक्टर ये क्या करता है, this is a solid copper wire, कभी-कभी एल्यूमिनियम की भी वायर हो सकती है और स्ट्रैंडेड वायर हो सकती है। अब सॉलिड मतलब गाइस एक ही वायर है यहाँ पे, अब छोटे-छोटे वायर को मिला के भी एक सॉलिड वायर बनाई जा सकती है, उसे स्ट्रैंडेड वायर कहा जाता है। तो वैसी वायर भी यहाँ पे यूज हो सकती है। इसके बाद है गाइस आउटर कंडक्टर, ये जो आप ग्रीन कलर में देख पा रहे हैं इसे आउटर कंडक्टर बोलते हैं या सिंपली शील्ड कहते हैं। Forms a tube surrounding the centre conductor. देखो इसके आजू बाजू एक ट्यूब बनाई गई है, इसका क्या काम है गाइस, ईएमआई को रिड्यूस करने का काम ये शील्ड करती है। उन्हीं के बारे में हमें अभी डिस्कस करना है। This conductor is a braided wires, metallic foils और बोथ। प्रीवियस इमेज में मेटेलिक फॉइल भी आपने वहां पे देखी थी ना, यहाँ पे इस डायग्राम में नहीं है, बट वो रह भी सकती है। The outer conductor is called a shield, it serve as a ground and protect inner conductor from the EMI. Guys इसको ग्राउंड के साथ जोड़ा जाता है ताकि जितने भी नॉइज है वो एकदम से रिड्यूस हो जाए और नॉइज को सेंटर कंडक्टर तक ये पहुंचने नहीं देती हैं, और तब जाके हमको जो प्योर सिग्नल है वो हमारे टीवी या सेटअप बॉक्स तक पहुंचते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है और वो है गाइज इंसुलेटर के बारे में। This keep the outer conductor space evenly from the inner conductor. अगर इंसुलेटर ना हो तो दोनों कंडक्टर का एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट होगा, तो जो नॉइज है वो तो सेंटर कंडक्टर भी कैरी करने लगेगा ना, तो उन्हें सेपरेट करने का काम ये हमारा इंसुलेटर करता है। और जो आउटर में है गाइस सबसे लास्ट में वो है हमारा आउटर जैकेट, ये प्लास्टिक से बना हुआ मटेरियल होता है। This protect the cable from the damage. मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि किस चीज से ये बचाता है। तो I hope so आपको इतने पॉइंट समझ गए होंगे। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है ये पॉइंट भी लिखने हैं आपको। और जो प्रीवियस क्लास में हमने जो फैक्टर स्टडी किए थे कॉस्ट से लेकर ईएमआई, उनके बारे में भी आपको इस केबल को रेफर करके पॉइंट लिखना है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Coaxial cable is easy to install, this is the robust and difficult to damage. क्यों डिफिकल्ट टू डैमेज है गाइस? इस आउटर जैकेट की वजह से इसे अच्छी खासी स्ट्रेंथ मिल जाती है और ये टिकाऊ भी होता है। तो और इसको इंस्टॉल करना भी ईजी होता है, हम भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, बस एक बेसिक स्किल की जरूरत पड़ती है और हम भी इसे आराम से गाइस कनेक्ट वगैरह कर सकते हैं। तो वन बाय वन फैक्टर हम स्टडी करते हैं। फर्स्ट फैक्टर है गाइस कॉस्ट। तो अब मैंने यहाँ पे एक टॉपिक स्किप किया है और वो है Different types of coaxial cable. तो इनके लेंथ के हिसाब से, यानी कि इनकी जो लिमिट है डेटा कैरी करने की, उनके लेंथ के हिसाब से इनके दो टाइप बनाए गए हैं। एक है थिनेट केबल यानी कि गाइस थिन वायर केबल, और दूसरी है थिकेट केबल यानी कि थिक वायर केबल। उनके लिमिट के हिसाब से उनकी ये दो टाइप बनाई गई है। तो जो थिनेट केबल होती है उनका कॉस्ट लो होता है, तो थिकेट केबल का जो कॉस्ट होता है वो मोर होता है। तो ऐसा पॉइंट आपको यहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट है गाइस इंस्टॉलेशन। वो तो हमने पहले ही देखा है कि इजी होता है, बट देखो इजी कौन होता है। Thinnet cable is easy to install and thicket cable is difficult to install. ऐसा भी आपको ये पॉइंट याद रहना चाहिए। इसके बाद है गाइस कैपेसिटी। कैपेसिटी का मतलब ही होता है स्पीड, और स्पीड मतलब ही गाइस हमारी बैंडविड्थ होती है। तो LAN employing coaxial cable have bandwidth in between 2.5 Mbps to 10 Mbps, इतने आपको स्पीड का यहाँ पे सपोर्ट आपको मिल जाता है। नेक्स्ट है एटेन्यूएशन, इसकी वजह से तो गाइस इसके दो टाइप बने हैं। तो thinnet cable up to 185 metre तक वो सिग्नल कैरी कर सकती है। जो थिकेट केबल होती है वो 500 मीटर तक सिग्नल कैरी कर सकती है जब तक कि सिग्नल ड्रॉप ना हो तब तक। ओके, तो इस वजह से इसके दो टाइप यहाँ पे बने हैं। और लास्ट है गाइज और वो है EMI। Of course centre conductor copper से बना है तो सेंसिटिव तो रहेगा, बट ये सेंसिटिविटी कम करने के लिए हम इस आउटर कंडक्टर का यूज करते हैं, जिससे बहुत हद तक इसकी सेंसिटिविटी कम हो जाती है। तो ये पॉइंट भी आपको लिखना है। All copper media are sensitive to EMI, shield increases resistance of the cable to the EMI। तो गाइज ये पॉइंट भी लिखना बहुत जरूरी है। जब आप ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन लिखोगे तो कंपोनेंट के बारे में तो आप लिखने ही वाले हो, डायग्राम भी ड्रॉ करने वाले हो, बट ये जो फैक्टर है, जो सिक्स फैक्टर है, उनके बारे में भी आपको लिखना आना चाहिए। सो गाइज बढ़ते हैं हमारे दूसरे केबल की तरफ, और केबल का नाम है Twisted pair cable. ओके, अगर Coaxial Cable एक टीवी केबल की वायर है तो Twisted pair cable गाइज एक फोन केबल की वायर है। जैसे हमारे लैंडलाइन फोन वगैरह है, वहां पे जो केबल यूज होती है ना गाइज, वो होती है हमारी Twisted pair cable. तो कभी आपने गाइज ऐसी केबल देखी होंगी ना, इसे बोलते हैं Twisted Pair. अब ये Twisted Pair ऐसा वर्ड आया क्यों है, तो आप देख सकते हैं ना कि एक हमारी सिंगल वायर है, उसमें से फोर पेयर बाहर निकली है, बट जितनी भी आप पेयर देखोगे वो एक दूसरे के अंदर ट्विस्ट है। ओके, तो ये जो नीले कलर की वायर है इसको अगर मैं अलग से बनाऊं तो आप देख सकते हैं, देखो गाइस ये हमारी सिंगल वायर है और उसी के साथ दूसरी वायर एक ट्विस्ट हो रही है, इसमें भी इंसुलेटर है और इसके अंदर भी कॉपर या एल्यूमिनियम के कंडक्टर हो सकते हैं। That's it. तो ऐसा हमारा गाइस ये Twisted pair cable होता है। जनरली जो लैंडलाइन के फोन होते हैं या जो लैन होता है वहां पे ऐसे केबल का यूज किया जाता है, और ये भी क्वेश्चन एग्जाम में थ्री मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। तो पहला पॉइंट है, this is a popular cable for all new networks. This is a low cost cable, इसकी प्राइस कम होती है guys. The telephone cable is an example of the twisted pair cables. Okay, अब भले ही इसमें चार पेयर है गाइस, आप चार कनेक्शन लगा सकते हैं। यहाँ पे हमने सिंगल पेयर की यहाँ पे डायग्राम बनाई है।
It consist of two strands of copper wire twisted together. आप डायग्राम में अच्छे से इसे देख पा रहे हैं। The twisting reduce the sensitivity of the cable to EMI and also reduce the tendency of the cable to radiate radio frequency noise that interferes with the nearby cable and electronic component. अब देखो ट्विस्टिंग का फायदा क्या है। सबसे पहले तो इससे EMI reduce हो जाता है, यानी कि जो बाहर का नॉइज है वो इसके अंदर आता नहीं है, और साथ ही साथ में गाइस ये मेटल की वायर है, है ना, इसमें कंडक्टर मेटल का होता है, तो ये अपने आप में भी सिग्नल रेडिएट करती है, जो बाहर सिग्नल सेंड करती है, तो उसे भी गाइस ये जो ट्विस्टिंग के वजह से एक दूसरे के सिग्नल को ये क्या करती है पता है, रिड्यूस कर देती है या कैंसिल कर देती है। तो इसलिए हम यहाँ पे ट्विस्टिंग का यूज करते हैं। तो I hope so आपको इतना समझ गया होगा। The radiated signals from twisted wire tend to cancel to each other, जैसे अपने थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया है। Twisted wire also reduce the cross talk. Cross talk हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था, ये एक प्रकार का ईएमआई होता है गाइस, बाहर का नॉइज कैच करके वो ट्रांसमिट होने लगता है, उसी को क्रॉस टॉक बोलते हैं। तो उसको रिड्यूस करने का काम भी ये Twisted Pair करती हैं। अब इस Twisted pair cable के भी दो टाइप होते हैं गाइस, और देखो टाइप क्या है, shielded and unshielded twisted pair cable. अब ये शील्ड क्या होता है, हमने प्रीवियस केबल में देखा है, एक मेटेलिक शील्ड होती है जो आउटर कंडक्टर के काम करती है। तो गाइस देखो यहाँ पे ये तो व्हाइट कलर का जैकेट है और ये जो आपको दिख रहा है ना अगेन व्हाइट कलर का, तो ये मेटल की फॉइल हो सकती है। तो अगर होती है तो उसे बोलते हैं Shielded Twisted Pair cable, और नहीं होते हैं तो उसे बोलते हैं Unshielded Twisted Pair. तो इसके बारे में भी हमें स्टडी करना है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट केबल के तरफ, और केबल का नाम है Shielded Twisted Pair. शॉर्टकट में इसे STP कहा जाता है। और एग्जाम में गाइस ये क्वेश्चन आता है कि explain STP and UTP cable, कभी डिफरेंस भी पूछा जाता है, तो उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। और इसकी डायग्राम सिंपल सी है, जैसे हमने प्रीवियस डायग्राम देखी है ना वही डायग्राम है। तो ये जो मैंने बताया था ये मेटालिक फॉइल हो सकती है गाइस, ये शील्ड है। अब शील्ड का काम क्या होता है आपको पता है, जो नॉइज से बचना है आपको तो शील्ड आपको लगानी पड़ती है। केबल जैकेट का यूज आपको पता है, और यहाँ पे वायर की पेयर्स होती हैं, कभी यहाँ पे टू पेयर होती है, कभी फोर पेयर होती है। तो जनरली गाइज यहाँ पे फोर पेयर वगैरह होती हैं। तो इसकी डायग्राम भी आपको एग्जाम में ड्रॉ करनी है, तो आप ऐसी डायग्राम गाइज ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, जैकेट बनाओ, फिर ब्रेडेड शील्ड बनाओ, अगर आपको फॉइल बनानी है तो फॉइल बनाओ। कभी कभी सिर्फ नहीं कि गाइज ये एक ही शील्ड होती है और इसके अंदर से आप दो पेयर वगैरह निकाल के बता दो, दैट्स इट गाइज, इतना आप बना सकते हो। तो सिंपल सी ऐसी डायग्राम आपको बनानी है। तो वन बाय वन पॉइंट हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जैसे कि फर्स्ट पॉइंट है shielded twisted pair cable consist of one और more twisted pair of cables enclose in a foil wrap and woven copper shielding. Okay, तो या तो फिर ये फॉइल रैप होता है ऐसा मेटेलिक वाला, या कॉपर का भी, या ओवन कॉपर का ये भी यहाँ पे शील्ड का यूज किया जाता है। इसका यूज ही क्या होता है गाइज, ईएमआई को रिड्यूस करने के लिए इसका यूज वगैरह होता है। वैसे ट्विस्टिंग से भी फर्क पड़ता है, अगर ये एक्स्ट्रा रहता है गाइज तो मैक्सिमम हम इसको ईएमआई को रिड्यूस यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है The shield is connected to the jacket ground portion of the electronic device to which the cable is connected, यानी इस ग्राउंड पोर्शन के साथ गाइस उसे कनेक्ट किया जाता है, यानी जो भी नॉइज यहाँ पे कैच होती है वो ग्राउंड की तरफ चली जाती है। Ground portion is the electrical reference point, जैसे हमने डिस्कस किया है। Properly grounded shield prevent the signals from getting into और out of the two twisted shield cable. Okay, ना अंदर जाता है वो सिग्नल जो बाहर से आया है, ना अंदर का सिग्नल बाहर निकलता है, यही इस शील्ड का फायदा होता है। सो आई होप सो आपको इसकी वर्किंग और इसके कंपोनेंट के बारे में समझ गया होगा। तो अभी जो हमारे सिक्स फैक्टर है उसमें से हम five factor one by one study करते हैं। फर्स्ट फैक्टर है that is the cost. The cost of the STP cable is more than that of the coaxial or the unshielded, यानी गाइस UTP जो हमारा केबल होता है वो, बट किससे कम होती है, जो हमारा थिक Coaxial Cable है और Fiber Optic Cable है उनसे इसकी प्राइस कम होती है। अब ऑब्वियस सी बात है गाइज, यहाँ पे शील्ड का यूज हुआ है और अनशील्ड में शील्ड का यूज नहीं होता है तो प्राइस तो ज़्यादा रहेंगी। और यहाँ पे जो Coaxial Cable जिसकी, जिससे इसकी प्राइस ज़्यादा है वो थिनेट केबल की बात चल रही है। थिनेट केबल जो होता है हमारा वो उतना कॉस्टली नहीं होता है, बट थिकेट जो केबल होता है और Fiber Optic Cable तो हम लास्ट में पढ़ने वाले हैं, तो उससे इसकी प्राइस थोड़ी सी कम होती है। ठीक है, तो ऐसा पॉइंट आपको यहाँ पे लिखना है, ये कंपैरिजन में भी पॉइंट आपको काम में आएगा। नेक्स्ट है guys installation. Different network types have the different installation. Depend करता है ना कि आप कहाँ पे कौन, कौन से जगह पे ये वायर वगैरह यूज कर रहे हैं, उस हिसाब से गाइज इनमें जो कनेक्टर यूज होते हैं, अपने हम कनेक्टर वाला टॉपिक भी हम स्किप कर रहे हैं, जो एंडिंग में जो लगाते हैं ना guys that is the connector होता है जो इक्विपमेंट के अंदर इंसर्ट किए जाते हैं, तो वो कनेक्टर कौन से है वो डिफरेंट केबल के लिए डिफरेंट वगैरह होते हैं। डिफरेंट कनेक्टर्स आर यूज्ड. इसके बाद IBM token ring uses unisex data connector, जो हमने टॉपिक स्किप किया है guys, which has the both the male and female cable. आपने, आपने जो फोन के अंदर जो वायर यूज होती है, देखो कभी ना कभी वो इंसर्ट करते हैं, या लैन केबल का जो आउटर एरिया होता है R J forty five connector का यूज होता है जो आप इथरनेट पोर्ट में इंसर्ट करते हैं, वैसे कनेक्टर वगैरह यहाँ पे यूज होते हैं, कनेक्टर का यहाँ पे नाम दिया है। The required connector needs to be identify for the installation. कहाँ पे आप उसे कनेक्ट करना चाहते हो उस हिसाब से कनेक्टर डिफर वगैरह होता है। ओके, बस आपने इतना ही लिखा गया इसके different network types are the different installation and different connectors are use, इतना पॉइंट भी यहाँ पे सफिशिएंट है, आपको मेंशन करने की जरूरत नहीं कौन से कनेक्टर यहाँ पे यूज होते हैं। सो, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट फैक्टर की तरफ, और फैक्टर का नाम है कैपेसिटी। कैपेसिटी यानी बैंडविड्थ यानी speed. The STP cable has the theoretical capacity of 500 Mbps. Theoretical तो 500 Mbps है गाइस, अगर प्रैक्टिकली इसे अगर आप चेक करोगे तो अराउंड वो 155 Mbps तक होती है, और इसका जो एटेन्यूएशन है यानी कि 100 मीटर तक गाइस ये कैरी कर सकते हैं सिग्नल को। बट फिर भी the most common data rate of the STP cable is the 16 Mbps। देखा जाए तो 16 Mbps का यहाँ पे सपोर्ट आपको मिलता है कैपेसिटी का।
नेक्स्ट है गाइस एटेन्यूएशन, वो तो यहाँ पे लिखा ही है कि 100 मीटर तक ये जा सकती हैं। All twisted pair cable have the attenuation, यानी कि लिमिटेशन तक ही डेटा ये कैरी कर सकती हैं। This limit the length of the cable, 100 metre limit is the most common, जो यहाँ पे हमने कैपेसिटी में देखा ही है। लास्ट है गाइस और वो है EMI. The shield in STP cable result in the good EMI characteristic for copper cable than that of the coaxial cable. अब देखो गाइस, ट्विस्टिंग के वजह से भी EMI reduce होता है, साथ में ब्रांडेड शील्ड भी है और फॉइल शील्ड भी है, तो अच्छा खासा EMI यहाँ पे रिड्यूस हो जाता है। तो ऐसे फैक्टर आपको वहाँ पे मेंशन करने हैं जब ये क्वेश्चन एग्जाम में 3 मार्क्स के लिए आता है। तो, तो बढ़ते गए हमारे नेक्स्ट केबल की तरफ, और केबल का नाम है Unshielded Twisted Pair, यानी शॉर्टकट में इसे बोलते हैं UTP केबल। और डायग्राम में आप देख सकते हैं ऐसा ये केबल रहेगा। अगर आपने प्रीवियस डायग्राम देखी है अच्छे से और ये डायग्राम देखी है तो यहाँ पे ब्रेडेड शील्ड मिसिंग है गाइस, फॉइल शील्ड यहाँ पे मिसिंग है, जस्ट यहाँ पे पेयर निकली है वायर की। ओके, तो अब देखो गाइज इसकी कॉस्ट क्यों कम हुई है, क्योंकि शील्ड नहीं है। ओके, और इसमें जो EMI रहेगा एज कंपेयर टू STP ज्यादा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे फॉइल शील्ड का यूज नहीं हुआ है। बस यही पॉइंट आपको वन बाय वन लिखने हैं। This cable does not incorporate in a braided shield into the its structure. यहाँ पे ऐसा ब्रेडेड शील्ड, मेटेलिक फॉइल ऐसा कुछ भी यूज नहीं हुआ है। The characteristic of the UTP are similar to STP. The only difference is in attenuation and EMI. EMI तो होगा ही ज़्यादा, ये तो आपको पता ही है, क्योंकि ब्रेडेड शील्ड ही यहाँ पे मिसिंग है। और रही बात गाइस लेंथ की, कि ये कहाँ तक सिग्नल कैरी करेगा, ये थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस है। The telephone system usually use the UTP cable. ये हमारे लैंडलाइन के अंदर वगैरह ये वायर वगैरह यूज होती है। In some network UTP cable is also use. Computer को जोड़ने के लिए भी इन केबल का वगैरह यूज हो सकता है। नेक्स्ट है now use the ATP in the LAN in increasing. आजकल इनका भी यूज वगैरह बढ़ने लगा है कंप्यूटर को जोड़ने के लिए वगैरह। नेक्स्ट है guys UTP cable is available in 5 grades और कैटेगरीज। इसके भी 5 टाइप्स हैं। ओके, अब उनके यूज के हिसाब से, उनके स्पीड के हिसाब से इनकी 5 कैटेगरी बनाई गई है। तो वन बाय वन कैटेगरी हम डिस्कस करते हैं। पहली कैटेगरी 1 और 2 है। These voice grade cables are suitable only for the voice and the low data rates, यानी कि 4 Mbps तक आपको स्पीड मिलती है। जस्ट आपको एज अ फोन की वायर करके इसके यूज़ करना है, छोटा मोटा इंटरनेट का यूज़ करना है जिसकी स्पीड 4 Mbps तक होती है, तो वहाँ पे गाइस कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 की वायर वगैरह यूज होती है। इसके बाद है category 3, this type of cable is suited for the data rate up to 10 Mbps। थोड़ा सा फास्ट इंटरनेट चाहिए आपको तो आप इस केबल का यूज कर सकते हैं। This type uses for 4 twisted pair with the 3 twist per foot. यहाँ पे देखोगे जैसे यहाँ पे 4 वायर बाहर निकली है ना, इसमें भी 4 वायर होती है। और यहाँ पे जो ट्विस्ट होते हैं वायर में आप देख सकते हैं ना कि जहाँ पे ट्विस्ट है तो पर फुट में एक एक ट्विस्ट यहाँ पे किया जाता है। सो यहाँ पे स्टैंडर्ड वायर का या केबल का वगैरह यूज होता है टेलीफोन इंस्टॉलेशन के लिए। बढ़ते गाइस नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ। नेक्स्ट कैटेगरी है category 4। This data grade cable consist of 4 twisted pair, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। This is suitable for the data rate up to the 16 Mbps। देखो जितनी भी कैटेगरी आप देख रहे हैं इनकी जो स्पीड है वो बढ़ती जा रही है गाइस। तो और स्पीड अगर बढ़ रही है तो ऑफकोर्स इनके कॉस्ट भी बढ़ते जाएंगे। और लास्ट कैटेगरी हमारी वो है category 5। This also consist of 4 twisted pair, जैसे आप डायग्राम में देख सकते हैं। It is suitable for the data rate up to the 100 Mbps। अगर आपको इतनी स्पीड चाहिए तो आप इस केबल का वगैरह यूज कर सकते हैं। और ऑब्वियस सी बात है अगर स्पीड ज़्यादा है तो इसकी कॉस्ट भी ज़्यादा होगी। Most new cabling system are design around the category 5। आजकल ऐसे वाले कैटेगरी 5 वाले केबल यूज हो रहे हैं, तो इनके लिए जो कनेक्टर या इक्विपमेंट यूज होते हैं कनेक्शन के लिए गाइस वो भी डिफरेंट डिफरेंट रह सकते हैं। The price of the cable increases with the category, क्योंकि हर जगह पे इसकी स्पीड वगैरह बढ़ती जा रही है। All connecting devices are also graded for the category 5 cabling system. All connectors and connecting devices must be design for the category 5 operation. अगर आप कैटेगरी 5 का केबल यूज कर रहे हो तो उसके लिए जो लगने वाले कनेक्टर है ना गाइज वो भी आपको इसी कैटेगरी के यूज करने पड़ेंगे। ओके, तो अगर ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में गाइज तो देखो आप कौन कौन से पॉइंट वगैरह यहाँ पे लिख सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे हमने इसके क्या कंपोनेंट होते हैं और क्या कैटेगरी है वो स्टडी की है। अब रही बात गाइज Transmission media की जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, जो 6 फैक्टर है वो आपको अभी थोड़े से इसके साथ एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। पहला फैक्टर है guys cost. UTP cable is the least costly than the any cable. The cost of category 5 cable is high. सबसे चीप वायर गाइज यही होती है जितने भी हम केबल स्टडी कर रहे हैं उसमें से, बस जो कैटेगरी 5 केबल होंगी उनकी प्राइस ज्यादा रहेंगी एज कंपेयर टू दूसरे कैटेगरी वाले वायर से। तो I hope so कि ये पॉइंट आपको हमेशा याद रहेगा कि UTP केबल सबसे कम प्राइस की रहती है क्योंकि इसमें फॉइल का यूज नहीं हो रहा है, मेटेलिक शील्ड का यूज नहीं हो रहा है, इसलिए। नेक्स्ट है guys installation. UTP cable is easy to install, the equipment required is also low cost and the UTP system can be easily reconfigured. Okay, इसे इंस्टॉलेशन करना आसान वगैरह होता है, जो इक्विपमेंट लगते हैं वो भी चीप वगैरह होते हैं। नेक्स्ट है guys capacity, up to 100 Mbps data rate can be the achieve. और आपको पता है ना 100 Mbps कौन से कैटेगरी वाले केबल के लिए गाइस, कैटेगरी 5 केबल के लिए पॉसिबल है 100 Mbps। Otherwise इसकी जो स्पीड रहेंगी वो 4 Mbps से लेकर 100 Mbps तक आप अचीव कर सकते हैं। एटेन्यूएशन तो रहने ही वाला है। UTP cable has similar attenuation characteristic of that of the other copper cable. UTP cable run in limited to few hundred metre, 100 metre तक इसकी गाइस रेंज रहती है, यानी 300 फीट तक गाइज ये सिग्नल कैरी कर सकता है, उसके बाद सिग्नल वीक होना शुरू हो जाएंगे। और लास्ट पॉइंट है वो है ईएमआई। ईएमआई तो इसके अंदर हो गए गाइज क्योंकि इसमें ब्रेडेड शील्ड या मेटेलिक फॉइल का यूज नहीं किया है। UTP cable does not have shield, it is more sensitive to EMI than coaxial और STP cable. Okay, in latest technology care can be taken to avoid noise, पर फिर भी अलग-अलग टेक्निक का यूज करके नॉइस कम करने की कोशिश की जाती है। ट्विस्टिंग से वैसे नॉइस कम होती है बट और भी गई टेक्निक का यूज करके नॉइस वगैरह मिनिमाइज करने की कोशिश यहाँ पे होती है। तो ये थे हमारा UTP केबल गाइस। और अगर आप क्वेश्चन एग्जाम में आता है ये, तो ये पॉइंट लिखना आपको नहीं भूलना है, ये फैक्टर हमेशा आपको लिखना है, साथ में इसके कंपोनेंट वगैरह क्या है, कैसे ये बनता है, वो भी आपको साथ में लिखना है। बट ये जो 5 पॉइंट्स है वो लिखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
सो, बढ़ते गए हमारे लास्ट केबल के तरफ, और केबल का नाम है फाइबर ऑप्टिक्स केबल। आपने इस केबल का नाम जरूर सुना होगा। तो देखो गाइस ये दिखते कैसे हैं, कभी आपने ऐसी डायग्राम वगैरह देखी होंगी, और देखो यहाँ से लाइट्स बाहर निकल रही है लेजर जैसे, है ना। कभी आपने ऐसी डायग्राम देखी होंगी, दिखते सेम ही है वायर, बट उसके अंदर के जो कंपोनेंट है गाइस वो डिफरेंट है। और वैसा ही गाइस आप यहाँ पे इसके एक्चुअल डायग्राम देख सकते हैं कि इसके अंदर जो सिग्नल कैरी होते हैं वो लाइट के फॉर्म में कैरी होते हैं, और उसे कैरी करने का काम एक फाइबर कोर करता है जो प्लास्टिक या फिर ग्लास से बना होता है। तो उसी से बनी हुई गाइस हमारी ये वायर है और उन्हीं के बारे में हमें स्टडी करनी है। और ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल कैरी नहीं करती है गाइस, ये लाइट कैरी करती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं फाइबर ऑप्टिक्स केबल। छोटे छोटे ऐसे वायर होते हैं जो लाइट को कैरी करते हैं, और लाइट का यूज़ करके भी हम डेटा जनरेट कर सकते हैं, जीरो और वन जनरेट कर सकते हैं, और ये केबल वही काम करती हैं। और इलेक्ट्रिकल सिग्नल नहीं होने के वजह से ये ई एम आई फ्री होती हैं और इसकी स्पीड ज़्यादा होती है, तो ऑफकोर्स ये सभी वायर में से सबसे कॉस्टली वायर है। और गाइस पता है एग्जाम में इस केबल के ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आते रहते हैं, कभी एमसीक्यू में पूछा जाता है, कभी क्वेश्चन थियरी में पूछा जाता है, बट इस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो ये आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो सबसे पहले आपको डायग्राम ड्रॉ करनी है गाइस, तो ऐसी छोटी सी डायग्राम आप ड्रॉ कर सकते हैं। जैकेट तो आपको पता चल ही गया होगा, डैमेज ना हो वायर, इसलिए इसका यूज होता है। और देखो गाइस इसमें जो कोर यूज हुआ है वो फाइबर कोर होता है, वो प्लास्टिक या फिर ग्लास का बनाया जाता है और डेडिकेटेड होता है गाइस, यानी कि पता है ये टूट सकता है ना, इसलिए उसको बचाने के लिए यहाँ पे स्ट्रेंथ मेंबर्स का यूज होता है। ये इस वायर को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं। और क्लैडिंग का भी यूज होता है। क्लैडिंग क्या करती है पता है, अब यहाँ से गाइस लाइट बाहर जाने वाली है, लाइट नहीं क्या ट्रैवल होने वाली है, तो लाइट नहीं क्या रिफ्लेक्ट होके उसी कोर से कैरी होते रहे, उसके लिए क्लैडिंग का यूज होता है। तो इसके पहले हम कंपोनेंट के बारे में स्टडी कर लेते हैं गाइस, और इसके क्या क्या फीचर्स है वो भी हम स्टडी करते हैं। In every way fibre optic cable is ideal cable for the data transmission. Okay, क्योंकि ये ई एम आई फ्री है, फास्ट है गाइस, इसलिए ये सबसे बेस्ट केबल लगती है हमें। Okay, this cable has a extremely high bandwidth, इसकी स्पीड जो होती है ना बहुत ज़्यादा होती है। It has no problem with the A M I and cable runs over several kilometres. अभी हमने देखा है कि 100 मीटर, 500 मीटर इतनी केबल सिग्नल कैरी करती है, बट यहाँ पे गाइस ऐसी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ये लाइट कितने दूर तक भी कैरी करके लेके जा सकती है। बट गाइस दो डिसएडवांटेजेस तो इसके साथ है ही, और एक है गाइस कॉस्ट और दूसरा है इंस्टॉलेशन डिफिकल्टी। कॉस्ट क्यों ज़्यादा है आपको पता ही है, क्योंकि ये सबसे फास्ट और ई एम आई फ्री है, इसकी वजह से इसकी कॉस्ट ज़्यादा है। और गाइस ये नई टाइप की केबल है, इसको बहुत प्रिकॉशन लेके इसको हैंडल करना पड़ता है, तो इंस्टॉलेशन डिफिकल्टी भी ये ज़्यादा है। नॉर्मल वायर जैसी ये वायर नहीं है, इसमें मेटल का पोर्शन कहीं पे भी नहीं है गाइस, है ना, इसलिए नहीं क्या इसको इंस्टॉलेशन करना थोड़ा डिफिकल्ट जा सकता है।
Nowadays it is often installed into buildings by telephone companies. आपके सिटी में भी गाइस Fiber Optics Cable वगैरह बिछाई जा रही होंगी, तो यही हमारी केबल है जो टेलीफोन कंपनियां वगैरह यूज आजकल कर रही हैं। सो Fiber Optic Cable में जो कंपोनेंट यूज होते हैं क्यों ना उनकी स्टडी की जाए। The centre conductor of fibre optic is a fibre that consist of highly refined glass और प्लास्टिक। ये जो ये जो आपको कोर दिख रहा है गाइज, ये छोटी-छोटी वायर से, पर ये वायर नॉर्मल इलेक्ट्रिक की वायर नहीं होती है, ये ग्लास या प्लास्टिक की वायर होती है और वहां से लाइट ट्रांसमिट होता है और वही हमारा गाइज सिग्नल्स होते हैं। तो ये एकदम फाइन फाइबर से बनी होती है, इसलिए इसको बोलते हैं fibre optic cables. It is design to transmit light signal with the little loss. और गाइज ये एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी वायर है जो लाइट कैरी करती है, तो Fiber Optic Cable है जो लाइट कैरी करती है और जो डेटा लॉस होता है वो बहुत कम होता है गाइज, या ऑलमोस्ट नन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है glass core support a longer cabling distance but the plastic core is easier to work with. ये जो कोर है फाइबर कोर, अगर ये ग्लास से बना है तो ज़्यादा डिस्टेंस तक सिग्नल कैरी हो सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट अगर ये प्लास्टिक से बना है गाइस तो इसके साथ वर्क करना इजी रहेगा। ग्लास का है तो टूटने के चांसेस हैं और प्लास्टिक का है तो शायद टूटने के चांसेस उतने थोड़े से कम हो जाते हैं। तो ये इसका एडवांटेजेस है अगर ये प्लास्टिक से बनता है तो, बट उसकी लेंथ जो है कैरी करने की वो थोड़ी सी कम हो जाएंगी अगर यहाँ पे प्लास्टिक का फाइबर यूज होता है तो। I hope so आपको ये पॉइंट समझ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। The fibre is coated with the cladding और gel that reflect the signal back into the fibre to reduce the signal loss. अब देखो यहाँ से लाइट कैरी हो रही है तो लाइट तो रिफ्लेक्ट भी होगी ना, तो लाइट रिफ्लेक्ट होके उसी कोर में वापस जाने के लिए गाइस क्लैडिंग या जेल का यूज होता है, जिससे हमारा जो सिग्नल है वो लॉस वगैरह ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है प्लास्टिक शील्ड, यानी गाइस हमारा ये outer jacket protect the fibre, damage से बचाने के लिए गाइस इस जैकेट का वगैरह यूज होता है। सो ये रहा गाइस हमारा introduction part fibre optics cable का। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना तो ये स्लाइड के पॉइंट आपको लिखने हैं। नेक्स्ट स्लाइड में भी हम पॉइंट देखने वाले हैं, बट वो इसके वर्किंग के बारे में है कि ये कैसे वगैरह काम करता है। अगर आपने वो नहीं भी लिखे पॉइंट तो भी चलता है। और लास्ट में स्लाइड में हम जो पॉइंट देखेंगे जो कैरेक्टरिस्टिक के साथ जुड़े हैं Transmission media के कॉस्ट से लेकर हमारे ईएमआई, वो लिखते हैं तो भी आपको थ्री मार्क्स मिल सकते हैं। फिर भी एज ए नॉलेज के लिए हम उससे वन बाय वन देख लेते हैं। जैसे कि the fibre optics cable network consist of two strand separately enclose in a plastic sheet. यहाँ पे गाइस दो टाइप की स्ट्रैंड का यूज होता है। पहला स्ट्रैंड होता है डेटा को रिसीव करना और दूसरा होता है गाइस सेंड करना, यानी डेडिकेटेड दो ग्रुप्स यहाँ पे होते हैं। There are two types of configuration, loose and tight configuration. इसे अटैच करने का भी दो वे होते हैं गाइस, एक तो लूज कॉन्फ़िगरेशन या तो टाइट कॉन्फ़िगरेशन। इनमें क्या होता है जरा देखो। Loose configuration include a space between the fibre sheath and the outer plastic encasement, यानी इन दोनों के बीच में स्पेस रखी जाती है। और देखो इस स्पेस में क्या भरा जाता है, this space filled with the gel और अदर मटेरियल, वहां पे वो रखे जाते हैं। उससे क्या होता है, जो सिग्नल्स होते हैं वो रिफ्लेक्ट होते हैं उसी कोर के अंदर।
और जो टाइट कॉन्फ़िगरेशन होता है content strength wires between the conductor and outer plastic encasement, वहां पे वायर का यूज वगैरह किया जाता है जिससे उसको स्ट्रेंथ वगैरह मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है, in both cases the plastic encasement must supply the strength of the cable while gel or the strength wire protect the delicate fiber from mechanical damage. ये येलो कलर की चीज दिख रही है ना गाइस, ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है ताकि वो वायर बेंड ना हो गाइस, ओके। और ज्यादा बेंड होगी तो टूट सकते हैं ना फाइबर, तो इसलिए बचाने के लिए ये एनकैसमेंट का वगैरह यूज यहाँ पे होता है। अब optical fibre does not transmit electrical signal, obvious सी बात है, उसके जगह पे वो क्या ट्रांसमिट करती है, लाइट ट्रांसमिट करती है, हमने चीजें पढ़ी हैं। The data signal need to be converted into light signals. अब देखो ये लाइट में कन्वर्ट तो होना चाहिए, बट लाइट आपको मिलेंगी कहाँ से? तो light sources are laser, laser light का यूज होता है या एलईडी यानी लाइट इमिटिंग डायोड का भी यूज होता है। But LEDs are cheap but produce the poor quality. अब लेजर लाइट थोड़ी सी महंगी रहेंगी, एलईडी सस्ते मिलती है, चीप होती हैं, बट वो उतनी हाई क्वालिटी लाइट वगैरह प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। ओके, अब देखो गाइस, लाइट ट्रैवल हो रही है किसी कंप्यूटर या किसी इक्विपमेंट तरफ जा रही है, तो लाइट को अगेन गाइस जो हमारा जो हमारे डिजिटल सिग्नल है उसमें भी हमें कन्वर्ट करना आना चाहिए। तो उसके लिए क्या यूज होता है वो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। The end of the cable receiving light signal must be converted signal back to the electrical form. उस फॉर्म में, डिजिटल फॉर्म में वो बनना ही चाहिए। और इसके लिए this is achieve by the solid state component. Solid state component का यूज करके उस लाइट सिग्नल को गाइस अगेन इलेक्ट्रिक फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है। तो I hope so आपको इतना लिटिल बिट आइडिया आगे होंगे कि ये काम वगैरह कैसे करता है। अब नेक्स्ट पॉइंट है, it is difficult to join two cables. अगर केबल टूट जाते हैं गाइस तो उन्हें ज्वाइन करना ऐसा नॉर्मल सा नहीं ज्वाइन करना पड़ता है, अलग मेथड अलग टेक्निक से इन्हें ज्वाइन वगैरह करना पड़ता है, क्योंकि ये बाकी नॉर्मल वायर जैसे तो बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है, the core of cable is of 8.3 micron. देखो गाइस इतना फाइन ये रहता है ये हमारा कोर। नेक्स्ट पॉइंट है, they must be line up with the extreme precision to prevent the signal loss. इन्हें प्रॉपर तरीके से कनेक्ट करना पड़ता है, प्रॉपर तरीके से इन्हें इंस्टॉल करना पड़ता है, तब जाके गाइज वो लाइट और सिग्नल्स अच्छे तरीके से ट्रांसमिट होते हैं और सिग्नल लॉस वगैरह नहीं होते हैं। तो गाइज ये जो स्लाइड के पॉइंट है अगर याद रहते हैं, लिख सकते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज जो नेक्स्ट स्लाइड है जिसमें हम फैक्टर स्टडी करेंगे वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और पहला फैक्टर हम स्टडी करते हैं और वो है कॉस्ट। और इसके ऊपर गाइज एग्जाम में क्वेश्चन आता है एमसीक्यू में कि सबसे हाई कॉस्ट वाली केबल कौन सी है, तो ऑफकोर्स Fiber Optics Cable है। It is the expensive to rest of the cable, इसकी प्राइस सबसे ज्यादा हाईएस्ट होती है। अब रही बात गाइज इंस्टॉलेशन, ये सबसे डिफिकल्ट इंस्टॉलेशन में भी आता है, हाई कॉस्ट भी है और इसके जो इंस्टॉलेशन का जो स्किल है वो भी हाई लगने वाला है। तो greater skill is required to install fibre optic cable. It must be treated fairly gently during installation, क्योंकि कोर गाइस ग्लास और फाइबर का है, टूट सकता है।
Every cable has a minimum bend radius, यानी एक पर्टिकुलर रेडियस तक ही ये बेंड हो सकती है। They gets damage if the bended sharply, अगर आपने इसको ऐसे गाइस मोड़ लिया तो ये टूट भी सकती है। The cable can not be stretch, और इसे स्ट्रेच वगैरह नहीं किया जा सकता है, जितनी लेंथ है उतने लेंथ ही आपको इसको यूज करना पड़ेगा। तो गाइस ग्रेटर स्किल रिक्वायर्ड लगती है इसे इंस्टॉल करने के लिए। अब रही बात गाइस कैपेसिटी, ये भी सबसे हाईएस्ट होती है। The fibre optics cable support high data rates even with the long run cable. Okay, fibre optic cable can transmit 100 Mbps signal for the several kilometres तक गाइस ये डेटा वगैरह अच्छे से ट्रांसमिट कर सकती है। यहाँ पे रेंज थोड़ी सी कम लिखी है मैंने, 100 एमबीपीएस लिखा है गाइस। आज के ज़माने में 1 जीबीपीएस से लेकर 2 जीबीपीएस तक का कैपेसिटी Fiber Optic Cable आपको प्रोवाइड कर सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है और वो attenuation is the much lower than the copper cables. वही तो खासियत बात है ना गाइस, एटेन्यूएशन जो हमारे मेटल की वायर होती है उसमें पाया जाता है। यहाँ पे लाइट कैरी हो रही है, ग्लास और फाइबर ऑप्टिक्स का केबल का यूज हो रहा है, तो एटेन्यूएशन एज कंपेयर टू बाकी केबल से यहाँ पे तो कम होता ही है। नेक्स्ट है गाइज और वो है EMI. Fibre optics cable does not use electrical signal to transmit data, therefore they are the free from the EMI. ये जो सिग्नल कैरी करते हैं वो लाइट वाले होते हैं और मेटल वाले वायर में ही गाइज ईएमआई पाया जाता है। जब मेटल की वायर ही नहीं है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल कैरी नहीं कर रहे हैं, तो ये ईएमआई फ्री तो रहने ही वाली है। लास्ट कुछ और पॉइंट है guys, the data transfer in fibre optic cable has the high security as it can not be detected by the electronic wave dropping devices. हमने Operating system चैप्टर में पढ़ा है, ऐसे डिवाइसेस होते हैं जो रेडिएशन कैच कर सकते हैं, वायर के अंदर से डेटा कैच कर सकते हैं वो कि कहाँ किस वायर से डेटा क्या जा रहा है। तो गाइस इसमें लाइट कैरी होती है ना, तो अब लाइट कैरी होती है तो ये रेडिएट नहीं कर रही है, तो डेटा हैक होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं, या फिर जो डेटा ट्रांसमिट होता है उसमें अच्छी खासी हाई सिक्योरिटी वगैरह होती है। तो आई होप सो आपको ये फाइबर ऑप्टिक्स वगैरह केबल वाला टॉपिक भी समझ गया होगा। अब इतने सारे हमने केबल पढ़े हैं तो इसके हम समरी देखने वाले हैं, यानी कंपैरिजन देखने वाले हैं इस comparison of cable media. Okay, तो कभी एग्जाम में क्वेश्चन आए कि एक केबल दूसरे केबल से अगर कंपेयर करना पड़े तो इस चार्ट का आप यूज कर सकते हैं। देखो हमने क्या क्या यहाँ पे फैक्टर लिखे हैं, केबल का टाइप कौन सा है यानी कि नाम जो केबल का यूज करेंगे, कॉस्ट, इंस्टॉलेशन, कैपेसिटी, रेंज और ईएमआई, बस यही हमें डिस्कस करना है। तो सबसे पहला केबल हम लेते हैं Coaxial थिनेट केबल, क्योंकि इसके दो टाइप हैं, हमने स्टडी नहीं किए हैं बट एज अ बस कंपैरिजन के लिए हम इसका यूज करेंगे। इसका कॉस्ट होता है गाइज लेस होता है STP से, इंस्टॉलेशन इजी होता है और कैपेसिटी 10 एमबीपीएस तक हम अचीव कर सकते हैं। रेंज 185 मीटर तक होती है और less sensitive than the UTP, UTP से इसकी सेंसिटिविटी कम होती है। अब रही बात गाइस दूसरा जो केबल है थिकेट केबल, इसमें बस एक ही जगह पर जो डिफरेंस रहने वाला है और वो इसकी रेंज। ओके दैट्स इट, उसी के लिए तो गाइस ये सब कुछ है यहाँ पे। अब greater than the STP and less than the fibre optic cable, इसकी जो कॉस्ट है गाइस ये ग्रेटर रहेंगी STP से बट लेस रहेंगे किससे, Fiber Optic Cable से।
इसका इंस्टॉलेशन भी इजी होता है, 10 एमबीपीएस तक हम स्पीड अचीव कर सकते हैं और जो रेंज होती है वो 500 तक मीटर तक जा सकती है और less sensitive than the UTP. UTP यानी गाइस हमारे Unshielded Twisted Pair cable की हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट केबल है हमारी STP केबल। तो greater than the UTP, UTP cable से इसकी प्राइस ज्यादा रहती है। अब क्यों रहती है? क्योंकि शील्डेड है ना गाइस। अब शील्ड लगाई है तो उसकी प्राइस तो बढ़ेंगे ना as compare to UTP. Fairly easy ही रहता है इंस्टॉलेशन। अब इसकी जो स्पीड है गाइस वो 16 एमबीपीएस से लेकर 500 एमबीपीएस तक आप अचीव कर सकते हैं और इसकी जो रेंज है गाइस वो 100 मीटर तक है और less sensitive than the UTP. ये भी UTP से इसकी सेंसिटिविटी कम है। अब सबने UTP से लेस क्यों है? क्योंकि UTP में गाइस शील्ड नहीं होती और शील्ड नहीं है मतलब ईएमआई ज्यादा है, तो पॉइंट रखना भी याद रखना ये भी आसान है। नेक्स्ट है गाइस UTP. देखो आप सबसे सस्ता केबल यही होता है, इंस्टॉलेशन भी इजी होता है और जो स्पीड है वो 10 से लेकर 100 एमबीपीएस तक आप अचीव कर सकते हैं और एटेन्यूएशन भी गाइस 100 एमबीपीएस तक वो रह सकता है। अब रही बात गाइस ये सबसे सेंसिटिव होता है, तो बस मोस्ट सेंसिटिव केबल कौन सा है? तो UTP है। क्यों है रीजन? तो इसमें शील्ड नहीं होती है इसलिए इसमें सेंसिटिविटी ज्यादा होती है। रही बात गाइस हमारा लास्ट केबल, तो इसके पॉइंट तो आपको याद रहने चाहिए। कॉस्ट हाईएस्ट होता है, इंस्टॉलेशन डिफिकल्ट होता है और इसको जो कैपेसिटी है गाइस वो 100 एमबीपीएस से लेकर 1 जीबीपीएस तक ये रह सकती है। ओके, और इसके बाद जो रेंज है वो सेवरल किलोमीटर रह सकता है क्योंकि लाइट कैरी होती है और लाइट तो कितनी दूर भी कैरी हो सकती है। और ईएमआई ये इनसेंसिटिव होता है, इसमें कोई ईएमआई वगैरह नहीं रहता है, ये ईएमआई फ्री रहती है। तो ऐसे गाइज हमारे इसका कंपैरिजन है। बट गाइज जितना भी यहाँ पे लिखा है ये हमेशा ट्रू रहे ऐसा जरूरी नहीं है, तो इसके लिए भी एक पॉइंट लिखा है, note that characteristic of cable are highly dependent on the implementation, network cards, hubs and other devices may affect them, है ना। वायर आपने अच्छी लगा ली इसलिए इसका मतलब ये नहीं है कि डेटा अच्छे से कैरी होगा ही करके, आपने उसे कैसे कनेक्ट किया है, कैसे इंप्लीमेंट किया है, कितने अच्छे से उसे इंस्टॉल किया है, ये फैक्टर भी मायने रखते हैं। तो यहाँ पे जो ऊपर कंपैरिजन किया है ये जनरल फैक्टर के साथ हमने कंपेयर करके ये कंपैरिजन वगैरह किया है। तो I hope so आपको ये भी समझ गया होगा गाइस। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये डिफरेंस वगैरह आपको लिखना आना चाहिए। सो गाइज आज के क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you guys.